एक Time था जब ना, जब recursion मैं करता था और उसके साथ अगर गलती से ForLoop का इस्तेमाल करना पड़ जाए तो ना बहुत दिक्कत होती थी। मतलब it's kind of nightmare for me. मुझे ना ये समझ नहीं आता था कि recursion के साथ ForLoop को यूज़ कैसे करना है। अब recursion तो अपने आप में एक टफ टास्क है, ऊपर से उसके अंदर आपने ForLoop घुसा दिया, अब ForLoop के अंदर एक और ForLoop लगा दोगे तब तो फिर दिमाग ही फट जाएगा। तो ना ऐसी ऐसी कुछ दिक्कतें आती थी। अब आगे जाके ना हम इन्हीं के ऊपर काम करने वाले हैं। तो आज ये जानते हैं कि recursion के अंदर ForLoop का इस्तेमाल कब करना है और कैसे करना है, ये कैसे पता लगाएं। तो ना एक बहुत ही सिंपल सी प्रॉब्लम है, क्योंकि मैं थ्योरी थ्योरी की तरह समझाऊंगा ना तो समझ नहीं आएगा। तो मैं क्या करने वाला हूँ, मैं आपको एक प्रॉब्लम देता हूँ। प्रॉब्लम बहुत सिंपल सी है। सपोज़ करो आपको मैंने n is equal to ten दे दिया। अब आपका काम क्या है, आपको ना इस n equal to ten को ज़ीरो बनाना है, ज़ीरो तक जाना है आपको बेसिकली। बट आप ऐसे नहीं जा सकते। आपको मैंने बोला कि यार आप ना जंप करके जाओगे, और आपको जंप के मैंने कुछ ऑर्डर दे दिए। मैंने बोला आप क्या, आप एक का जंप ले सकते हो, दो का ले सकते हो, तीन चार पाँच छः, तो आप ये सारे जंप ले सकते हो। बताओ कितने तरीके हैं आपके पास ज़ीरो तक जाने के। तो मैंने बोला कितने तरीके हैं, मुझे नंबर ऑफ वेज बताने हैं आपको, कितने तरीके हैं ज़ीरो तक पहुंचने के अगर आप ये सारे जंप लेते हो। जैसे कि आप ये कर सकते हो एक एक एक, फिर एक एक एक, एक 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 और एक, ये एक तरीका हो गया। या फिर वन टू, फिर वन वन वन, ये तीन और पाँच, एक तरीका ये हो गया। या फिर टू पहले ले लो और फिर ये वाले तरीके, ऐसे करके टू की बहुत सारी अरेंजमेंट हो सकती है। तो इधर multiple ways to reach zero, right. तो आपको ना दस से ज़ीरो जाना है और सारे तरीके लेकर आने हैं। तो मैं क्या बोलूँगा, अगर मैं फेथ की बात करूँ तो मैं फेथ इसके अंदर कैसा कुछ बोलूँगा, तो मैं बोलूँगा यार दस से ज़ीरो जाना तो मुझे नहीं आता। मैं ना बहुत सिंपल सा काम करता हूँ, मैं ऐसा बोलता हूँ, मैं अपने अब recursion को मैं यहाँ पे दोस्त बोलता हूँ हमेशा, ठीक है। तो मैं अपने फ्रेंड को क्या बोलूँगा कि यार मैं एक की जंप ले रहा हूँ, मैं ना एक जंप लेकर नाइन तक पहुँच जाता हूँ। अगर नाइन पे खड़ा हुआ जो दोस्त है ना मेरा, अगर वो मेरी इतनी मदद कर दे और मुझे बता दे कि नाइन से लेकर ज़ीरो तक जाने के कितने तरीके हैं, वो मुझे सारे बता दे, let's say P तरीके एग्जिस्ट करते हैं, मुझे बता दिए उसने, तो भाई दस से ज़ीरो जाना बाया नाइन टोटल पी तरीके एग्जिस्ट करते हैं। अगर मैं दो वाली जंप लूँ तो मैं एट पे पहुँचूँगा। इसी तरीके से अगर मैं तीन वाली जंप लूँगा तो मैं सेवन पे, अगर मैं चार वाली जंप लूँगा तो सिक्स पे, अगर मैं पाँच वाली जंप लूँगा तो पाँच पे, और अगर मैं छः वाली जंप लूँगा तो मैं फोर पे पहुँचता हूँ। तो P Q R S T U, तो ये सारे तरीके हो गए मेरे पास। तो मेरा टोटल कितने तरीके हो गए, P plus Q plus R plus S plus T plus U, ये सारे तरीके हो गए मेरे पास दस से लेकर ज़ीरो जाने के। क्योंकि अगर मैं वन की जंप लेता हूँ तो मैं नाइन रास्ते के थ्रू जाता हूँ, नाइन तक पहुँचने का और कोई तरीका है नहीं। अगर मैं एट पे जाता हूँ ना तो एट पे मैं दो की जंप लेकर पहुंच रहा हूँ। फिर आप बोलोगे यार एट पे जाने का एक तरीका तो और भी है, आप टेन से नाइन जाओ फिर नाइन से एट जाओ, पर ये तरीका ना कवर हो चुका है। जब आप नाइन पे खड़े थे तो नाइन वाले ने भी तो एक जंप लिया होगा एट पे पहुंचने के, तो देखो वन वन वाला तरीका इसमें कवर हो गया। तो बेसिकली ये वाला तरीका तो इसमें कवर हो गया। तो आपको ना इस पर्टिकुलर स्टेट तक पहुंचने का डायरेक्ट सोचना है, यानी कि मैं डायरेक्ट कैसे जाऊं यहाँ तक। तो मैं एट वाले दोस्त तक दो की जंप लेके पहुंच गया, सेवन वाले दोस्त तक तीन की जंप लेके पहुंच गया, फिर सिक्स वाले दोस्त तक चार की जंप, पाँच की जंप और छः की जंप लेके मैं पहुंच गया। इन सभी के पास कुछ रास्ते पहले से ही रखे हुए थे, उन सबका समेशन करा और मुझे मेरा आंसर मिल गया। मज़े की बात है ये तो। तो चलना तो चाहिए कोड, पर क्या मैं इसके लिए अपना recursion ऐसे लिखूं कि मैं बार बार जंप करके देखूं? मतलब कि आप ये देखो, मैं इसका recursion क्या मुझे इस तरीके से लिखना चाहिए। तो उसको मैं Jump Game बोलता हूँ, प्रॉब्लम का नाम है कुछ भी ना। सो पब्लिक स्टैटिक के आगे हम यूज़ करते हैं पब्लिक स्टैटिक इंट, इसको बोलूँगा मैं Jump Game, एंड ये रहा मेरे पास नंबर जो एन मुझे दिया गया है। अब मुझे बताना है कि भाई कितने तरीके हो सकते हैं। तो, तो जिस दिन इस एन की वैल्यू इक्वल इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगी उस दिन मैं बोलूँगा मुझे एक रास्ता मिला है, मुझे एक रास्ता मिला है। मैं कैसे बताऊँ, मुझे कैसे पता लगेगा कि मुझे एक रास्ता मिल गया? सपोज़ करो आपने पाँच की जंप ली, अब यहाँ से आपने चार की जंप ली तो आप कहाँ पहुँचोगे? आप बोलोगे भाई अब यहाँ से मैं एक पर पहुँचा, फिर मैंने एक की जंप ली मैं ज़ीरो पे पहुँचा, मैं यहाँ से दो की जंप नहीं ले सकता हूँ। अगर मैं एक वाले स्टेट पे खड़ा हूँ, मैं दो की जंप ले लूँगा तो माइनस वन पे पहुँच जाऊँगा। माइनस वन पे थोड़ी ना जाना था, मुझे जाना था ज़ीरो पे, ज़ीरो के बियॉन्ड नहीं जा सकता हूँ, राइट। इसी तरीके से नाइन पर गया मैं, नाइन से एक की जंप लूँगा तो आठ पे जाता हूँ। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे मान लो पाँच की जंप लेता हूँ तो मैं चार पे जाता हूँ। अब मैं चार से सिर्फ एक की जंप ले सकता हूँ, या फिर अगर मान लो मैंने तीन की जंप ली तो मैं पहुँचूँगा नाइन में से, जस्ट मिनट, ये अब यहाँ पर अगर मैं दो की जंप लेता हूँ तो मैं सात पे पहुँच जाता हूँ, और मैं यहाँ पे तीन की जंप लेता हूँ तो मैं छः पे पहुँच जाता हूँ। और भी बहुत सारे होंगे, चार पे जा, चार की जंप लेता हूँ तो पाँच पे पहुँचेंगे, और हम पाँच की जंप लेंगे तो सिक्स पे, सॉरी फोर पे, और सिक्स की जंप लेंगे तो थ्री पे पहुँचते हैं। अब मैं थ्री पर हूँ तो मैं यहाँ से एक की जंप ले सकता हूँ दो पर पहुँचने के लिए, दो की जंप ले सकता हूँ एक पे पहुँचने के लिए, तीन की जंप ले सकता हूँ ज़ीरो पे पहुँचने के लिए, पर चार की जंप नहीं ले सकता हूँ क्योंकि चार की जंप अलाउड नहीं है यहाँ पर मुझे, क्योंकि चार की जंप लिया तो माइनस वन पे पहुँच जाऊँगा, यानी आउट ऑफ द स्टेट पहुँच रहा हूँ। तो इस वाले पॉइंट पे क्या बोलेंगे हम कि यार आप ज़ीरो पे पहुँच गए ना तो वहीं पे रुक जाना, ज़ीरो के बियॉन्ड जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ज़ीरो पे पहुंच गए ना तो रुक जाओ। तो एक तरीका होता है कि इसको बोलो कि अगर आप गलत जगह आ गए हो ना तो वहाँ रुक जाओ, पर दूसरा तरीका बोलता है कि आप गलत जगह जाओ ही मत, आप देख कर कॉल लगाओ। तो अगर एन इक्वल टू ज़ीरो हो गया ना तो मुझे पता लगा है कि हाँ भाई मुझे आंसर मिला है।
तो इसके नाम का मैं रिटर्न वन कर देता हूँ। किसके नाम का? कि भाई मुझे एक अचीवमेंट मिली है कि मैं टू पर पहुँचने से मुझे आंसर नहीं मिलता, वन पे पहुँचने से मुझे आंसर नहीं मिलता है, मुझे आंसर कब मिलता है? जब मैं ज़ीरो पे पहुँचता हूँ। तो it's a kind of achievement, achievement, right. तो इट्स अचीवमेंट को सिग्निफाई, इस अचीवमेंट को नीचे तक बताने के लिए, जी दस तक बताने के लिए मैं क्या बोलूँगा, वन, कि भाई मुझे एक रास्ता मिला। ये वन ये आगे पॉपुलेट करेगा कि भाई थ्री से ज़ीरो जाने का एक रास्ता मिला था, तो वो वन आगे पॉपुलेट कर देगा। अब थ्री यहाँ पे क्या बोलेगा कि यार बाकी लोग भी अपने अचीवमेंट बता दो, आपको कितने कितने रास्ते मिले। दो से ज़ीरो पे जाने के दो रास्ते होंगे, एक से ज़ीरो पे जाने का एक ही रास्ता होगा। तो यहाँ पे दो रास्ते यहाँ से आए, देखो यहाँ से एक रास्ता आएगा, यहाँ से एक रास्ता आएगा। क्यों? क्योंकि एक की जंप लेकर मैं एक पे पहुँचता हूँ, दो की जंप लेकर मैं ज़ीरो पे पहुँचता हूँ, फिर फर्दर मैं एक की जंप लेकर ज़ीरो पे पहुँचता हूँ। तो एक रास्ता, एक रास्ता, और यहाँ से आया एक रास्ता। टोटल कितने हो गए? दो रास्ते, इधर से आए एक रास्ता, राइट। तो two plus one plus one कितना हो गया? फोर। तो तीन से ज़ीरो पे जाने के टोटल चार तरीके हैं। तीन से ज़ीरो पे जाने के टोटल कितने हैं? चार तरीके। तो ये बताएगा भाई तीन से अगर आप ज़ीरो पे जाना चाहते हो ना, टोटल चार तरीके एग्जिस्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे देख रहा हूँ मैंने क्या यूज़ करा है, एक, एक काउंट नाम का वेरिएबल यूज़ करा है, जो क्या बता रहा है कितने तरीके हैं हर एक स्टेट से अलग ज़ीरो तक पहुँचने के, अलग अलग रास्तों के थ्रू, राइट। तो तीन से अगर मैं पहले टू पर जाऊँ तो वहाँ से मुझे टोटल, टोटल दो तरीके मिलते हैं ज़ीरो तक पहुँचने के। अगर मैं तीन से डायरेक्ट वन पे जाऊँ तो एक ही तरीका मिलता है, तीन से डायरेक्ट तीन पे जाऊँ तो एक ही रास्ता है, राइट। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, जब भी मुझे अचीवमेंट मिल रही है मैं वहाँ पर एक रिटर्न वन कर रहा हूँ, काउंट बनाता हूँ ज़ीरो और एक चलाऊंगा ForLoop. क्यों ForLoop चलाना पड़ रहा है? क्योंकि अगर ForLoop नहीं चलाऊंगा तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा बार बार कि भाई जंप लो। अब जंप लेने के लिए मैं चेक करूंगा कि भाई n minus one should be greater than equal to zero है क्या, क्या ये वाली जंप सही है। इसी तरीके से फिर मैं चेक करूँगा एन माइनस टू वाली जंप सही है क्या, फिर इसी तरीके से मैं चेक करूंगा एन माइनस थ्री वाली जंप सही है क्या, फिर इसी तरीके से चेक करना पड़ेगा मुझे एन माइनस फोर वाली जंप सही है क्या, फिर इस तरीके से चेक करेंगे फाइव के लिए, और same same goes for six. But अब आप ये सोच के देखो कि अगर मान लो मैं एरे दे देता आपको जंप का और मैं बोलता n is equal to less से वन लाख, और मैंने एरे दे दिया जिसके अंदर ten raise to power three तरीकों के जंप अवेलेबल हैं, तो क्या मैं ये ten raise to power three times if लिखता? ये तो बहुत बहुत ज़्यादा मतलब कोड करना पड़ जाएगा। तो इससे बचने के लिए हम क्या करेंगे, हम करेंगे एक ForLoop कि बोलेंगे भाई एक ForLoop लेकर आओ, आप उसके अंदर बोलो कि भाई कितना जंप अवेलेबल है आपके पास, एक का जंप अवेलेबल है, ये जंप रहेगा सिक्स तक छोटा रहेगा क्योंकि मैंने टोटल छः जंप ही आपको अलाउ करे हैं। Every time when I am taking a jump, because jump are in the increasing order, every time I will make sure that कि एन माइनस जंप जो है ना should be greater than equal to zero होना चाहिए। उसके बाद मैं कर दूंगा यहाँ पर जंप प्लस प्लस।
और मैं यहाँ पे कर दूंगा भाई जंप को प्लस प्लस। तो ये क्या हो रहा है, यहाँ पे क्या हुआ, ये बोलेगा भाई जंप वन से स्टार्ट करो और सिक्स तक जाओ, और हर बार ना चेक करो जो भी आप जंप लेने वाले हो, जैसे लेट्स से आपने चार वाला जंप लिया और एन की वैल्यू थी चार, तो four minus four is greater than equal to zero, ये वैलिड है, but four minus five greater than equal to zero is not valid. इसका मतलब ये है कि सिक्स वाला भी वैलिड नहीं है, तो ये ForLoop वहीं पे ब्रेक हो जाएगा, क्योंकि ये वाली कंडीशन तो ट्रू हो गई पर ये वाली कंडीशन मेरी फॉल्स होगी जंप इक्वल टू फाइव के लिए। जब जंप इक्वल टू फाइव के लिए कंडीशन फॉल्स हो गई ना, तो जंप इक्वल टू सिक्स के लिए भी कंडीशन फॉल्स होगी, तो ये जंप यहीं पर रुक जाएगा, ये ForLoop आगे चलेगा ही नहीं। इसलिए मैं डायरेक्टली यहाँ पे क्या कर दूंगा, मैं यहाँ पे सिंपल अपना बनाऊंगा काउंट और plus equal to jump game, और इस Jump Game के अंदर एन माइनस जंप को लगा दूंगा कॉल पर। सर मज़ा नहीं आ रहा, काउंट प्लस प्लस क्यों करा मैंने, मज़ा इसलिए नहीं आया क्योंकि मुझे पाथ नहीं मिल रहा। बताता हूँ उसके लिए हम क्या करने वाले हैं। अब देखो यहाँ पे हमने क्या करा, ये जो मुझे जंप मिला है, मैंने यहाँ पे बनाया काउंट, मैंने बोला नाइन बता तेरे पास कितने कितने तरीके हैं ज़ीरो तक पहुँचने के, बोलेगा पी, तो काउंट की वैल्यू ज़ीरो थी, उसके अंदर पी ऐड करा, फिर मैंने क्यू ऐड करा, फिर आर ऐड करा, फिर एस ऐड करा, फिर टी, फिर यू, और ऐसे करके सब कुछ ऐड करके मैंने फाइनली क्या कर दिया, यहाँ से रिटर्न कर दिया। तो यहाँ से मुझे मेरा करेक्ट आंसर मिल गया। बट मुझे ना यहाँ पे पाथ नहीं मिल रहा, तो मैं पाथ लाने के लिए क्या करूँगा, पाथ लाने के लिए यहाँ पे एक बनाता हूँ स्ट्रिंग। मैं बोलूँगा भाई तुम जो भी पाथ ले रहे हो ना, जो भी पाथ तुम फॉलो कर रहे हो, उस पाथ को ना इस आंसर सो फार के अंदर ऐड करते हो चलो। बेसिकली वो जंप इसके अंदर ऐड करते हो चलो, जो भी जंप लेने वाले हो। अब जैसे दो की जंप ले रहे हो ना, तो भाई पाथ के अंदर ऐड करते हो चलो। यानी कि मेरी स्ट्रिंग सो फार की वैल्यू यहाँ पर क्या थी, एम्प्टी थी। इस एम्प्टी वाले पाथ को ऊपर जाते हुए क्या करते चलना, उसके अंदर एडअप करते हुए चलना। तो आपकी एम्प्टी स्ट्रिंग यहाँ पर जाके वन होगी, फिर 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 मे बी टू हो जाएगी। जब वापस आओगे तो वो स्ट्रिंग अपने आप ही क्या हो जाएगी, डिलीट होती चली जाएगी। क्यों हो जाती है डिलीट, इसकी रीजनिंग मैंने बताई थी कि भाई इनिशियली मेरी वैल्यू एम्प्टी थी, इसके अंदर मैंने वन ऐड किया, तो यहाँ पर स्ट्रिंग के अंदर वन ऐड हुआ है, पीछे की ओर ऐड नहीं हुआ। तो जब ये वाला स्टेट डिलीट होता है तो वापस से मैं एम्प्टी स्ट्रिंग के ऊपर ही ड्रॉप डाउन करता हूँ, उसके अंदर वन एडिड नहीं होता है, राइट। तो ये ये रीजनिंग है कि यहाँ पर हम आंसर सो फार लेकर चल सकते हैं, ठीक है। अगर स्ट्रिंग बिल्डर होता तो is a different question. String builder के अंदर क्या होता है, आंसर मेरा परसिस्ट करता है, जबकि स्ट्रिंग के अंदर आंसर मेरा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे जो स्ट्रिंग हो जाता है वो क्या हो जाता है, वो इम्यूटेबल हो जाता है कि बेसिकली आपने एक बार जो चेंज कर दिया वो चेंज वो चेंज परसिस्ट करेगा उसके अंदर, ठीक है। तो ऐसा क्या होता है, जैसे कि मैंने स्ट्रिंग के अंदर, चलो वो तो बात की थ्योरी है, वहाँ पे अभी नहीं जाते हैं, अभी के लिए बस आपको इतना समझना है, क्योंकि नहीं तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, उसको मैं ढंग से डिस्कस करूँगा।
अभी के लिए क्या होने वाला है, जैसे कि आपने स्ट्रिंग के अंदर कुछ भी अगर वन ऐड किया, recursion में कुछ भी ऐड वन करते हो तो ये स्ट्रिंग एम्प्टी की एम्प्टी ही रहेगी, एडिशन आगे जाकर होगा, इसके अंदर आगे जाकर ऐड होगा। अब मैं इसके अंदर मान लो फाइव ऐड कर दूँ तो ये वन फाइव यहाँ पर जाकर ऐड हुआ, तो जब ये स्टेट डिलीट होगा ना, तो जब ड्रॉप डाउन होगा तो वापस मैं वन पे ही ड्रॉप डाउन करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या बोला कि भाई जितने जंप ले सकते हो ले लो और मुझे मेरा आंसर बताते हुए चलो। अब ज़रा इसको प्रिंट करके देखते हैं। एन की वैल्यू टेन है और स्ट्रिंग मेरा इनिशियली एम्प्टी है। तो 492 आंसर आया, बट मेरे कोई भी आंसर प्रिंट नहीं हुए। क्यों नहीं हुए प्रिंट? ये देखो, इसलिए प्रिंट नहीं हुआ क्योंकि मैंने जो आंसर क्रिएट किया ना उसको कभी मैंने प्रिंट किया ही नहीं। जब मैं अपने डेस्टिनेशन पॉइंट पे पहुंच जाता हूँ तो मुझे मेरे आंसर को प्रिंट भी तो करना पड़ेगा। तो आंसर सो फार हम लास्ट में जाके कर देंगे प्रिंट। अब मेरा आंसर प्रिंट हो गया। तो ये सारे आंसर हो गए, एग्जिस्ट करते हैं। जैसे कि ये तरीका है, कि ये तरीका है, ये तरीका है, फिर ये तरीका हो सकता है, ये तरीका हो सकता है, देयर आर मल्टीपल वेज। तो टोटल 492 आंसर एग्जिस्ट करते हैं। ये 492 के 492 आंसर मेरे यहाँ पर प्रिंट हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर हमने सीखने वाली बात क्या समझ में आई मुझे? सीखने वाली बात समझ में आई कि जब आप कॉल लगाते हो, जब भी आप कॉल लगाते हो तो आपके पास कोई भी एक पाथ को फॉलो करते हैं। जैसे कि एक दो तीन चार, मैंने चार वाली जंप ली, मैं पहुंचता हूँ सिक्स पर। अब यहाँ से one two three four, let's say मैंने थ्री वाली जंप ली, मैं पहुँचा थ्री पर। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इस फोर वाले को ना अपने एम्प्टी स्ट्रिंग, यहाँ पे मेरी एम्प्टी स्ट्रिंग थी, यहाँ पे जाके मेरी फोर स्ट्रिंग हो गई, यहाँ पे जाके मेरी फोर थ्री स्ट्रिंग हो गई। और फिर यहाँ से मैंने कौन कौन सी जंप अवेलेबल ली, यहाँ से मेरे पास एक की जंप अवेलेबल थी, दो की थी और तीन की थी। एक की जंप लेता हूँ तो मैं पहुँचता हूँ टू पर, दो की लेता हूँ तो वन और तीन की लेता हूँ तो ज़ीरो। तो जैसे मैं टू वाली जंप पे गया तो टू वाली जंप पे जाता हूँ तो मैं कहाँ पहुँचा, फोर थ्री टू। अब इस फोर थ्री टू से मैंने फिर एक की जंप ली और एक दो की जंप ली। लेट्स से मैं एक की जंप लेता हूँ पहले तो पहुँचा मैं वन पर, यानी कि फोर थ्री टू वन। अब यहाँ से मैं एक की जंप लेकर ज़ीरो पर, तो ऊपर जाकर four three two one one, ये मैं पहुँच गया ज़ीरो के ऊपर। ऊपर से मिला मुझे वन, रिटर्न वन, उसको मैंने काउंट के अंदर ऐड किया। तो जब मैं ऊपर से रिटर्न वन कैच करता हूँ ना, तो ये वाली जो चीज़ होती है ना डिलीट हो जाती है। और यहाँ से रिटर्न वन हुआ तो यहाँ पे मेरी काउंट की वैल्यू कितनी हो गई, ज़ीरो प्लस वन हो गई। अब क्योंकि और कोई कॉल है नहीं लगाने के लिए, तो यहाँ से भी रिटर्न वन ही होगा और ये चीज़ ख़त्म हो गई। और यहाँ पर मैं पहुँचा वन लेकर।
अब मैं अगली कॉल लगाता हूँ टू के लिए, तो देखो इस जगह पर फोर थ्री टू वाला स्टेट था, जो पहले वाला स्टेट था ना फोर थ्री टू वन वन, ये तो मेरा प्रिंट हो चुका है कंसोल पर। अब फोर थ्री टू से मैंने एक और कॉल लगाई, that call went to four three two two. अब मैं जैसे ही इधर पहुँचता हूँ यहाँ से भी रिटर्न वन हुआ। अब जो रिटर्न वन हुआ, क्योंकि काउंट के अंदर पहले ही ज़ीरो प्लस वन हो चुका था, अब एक और वन ऐड होगा उसके अंदर, टोटल आंसर कितने हो गए यहाँ पर टू, और मेरे कंसोल पे एक आंसर और प्रिंट हो गया फोर थ्री टू टू। अब टोटल काउंट की वैल्यू चुकी यहाँ से टू, यहाँ से रिटर्न हुआ टू, राइट। तो ये मेरा स्टैक से उड़ेगा और नीचे आया, मैं यहाँ पर लेकर पहुँचा हूँ टू। अब यहाँ से दूसरी कॉल गई ऊपर की ओर, डेट इज़ फॉर टू, यानी कि फोर थ्री टू, राइट। अब यहाँ पे वन पे आया मैं, अब वन पे आने पे एक कॉल लगेगी और मैं पहुँचा ज़ीरो के पास, यानी कि फोर थ्री टू वन, और ये एक आंसर और प्रिंट हो गया। ये जो आंसर मेरा प्रिंट हुआ है, ये जो मेरा आंसर अभी जस्ट अ मिनट, फोर थ्री, ये टू यहाँ पे नहीं होगा, four three two one one correct है, फोर थ्री टू, हाँ सही है। तो यहाँ से मैं ऊपर लेकर गया था फोर थ्री टू वन और इसके ऊपर एक कॉल और लगेगी, that call went to four three two one one, but same answer तो नहीं आना चाहिए था, फोर थ्री, जस्ट यहाँ पे आंसर में कुछ गड़बड़ हुई है, यहाँ पे आंसर होना चाहिए था four three one one one, ये आंसर होना चाहिए था इस तरफ, इस तरफ गलती से टू लिख दिया था। Let's figure out again. आप आंसर लेकर गए एम टी, ऊपर पहुँचे फोर लेकर, फिर आप पहुँचे फोर थ्री लेकर, इस तरफ गए तो फोर थ्री वन लेकर पहुँचे, ऊपर गए तो फोर थ्री वन वन लेकर पहुँचे, फिर और ऊपर गए फोर थ्री वन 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 लेकर पहुँचे। डेट आंसर मैंने प्रिंट किया। फिर इस जगह से मैंने ड्रॉप डाउन किया, तो अब मैं पहुंचा हूं इस वाले स्टेट पर, ये वाला स्टेट मेरा आ चुका है, ये वाला स्टेट मेरा आ चुका है। अब यहाँ से और कोई कॉल लगा नहीं सकता था तो मैं दोबारा ड्रॉप डाउन करूँगा। ये वाली स्टेट आ चुकी है मेरी। अब इस वाली स्टेट से दूसरी कॉल लगी है तो वो कहाँ गई, फोर थ्री वन टू के पास, फोर थ्री वन टू के पास। और अब मैं इस वाली स्टेट से फिर ड्रॉप डाउन करा और मैं पहुँचा इस वाली स्टेट पर फोर थ्री वन के पास, राइट। क्योंकि देखो फोर थ्री वन के बाद मैं इस वाले स्टेट पर पहुँचता हूँ। यहाँ से क्या ड्रॉप डाउन, हम पहुँचेंगे फोर थ्री इस वाली स्टेट के पास। अब यहाँ से दूसरी कॉल लगी फोर थ्री टू के लिए, एंड इस वाली स्टेट से मैंने एक वाली कॉल लगाई फोर थ्री टू वन, तो मैं पहुंचा फोर थ्री टू वन के पास, एक आंसर और आया, ऊपर से रिटर्न होगा वन, और काउंट की वैल्यू कितनी होगी टू प्लस वन, यानी zero plus two plus one हो चुकी है। अब मैं फिर से ड्रॉप डाउन करता हूँ, मैं पहुँचा फोर थ्री टू के पास, यानी कि ये वाला स्टेट, फिर यहाँ से ड्रॉप डाउन करें तो हम पहुँचे फोर थ्री वाले स्टेट के पास। अब इस फोर थ्री वाले स्टेट से एक कॉल और लगेगी फोर थ्री थ्री <clears throat> और यहाँ से रिटर्न हुआ वन, यानी कि प्लस वन, और ये आंसर मेरा प्रिंट होगा यहाँ पर फोर थ्री थ्री। तो टोटल ये तरीके हो गए इस वाले स्टेट से, ये टोटल तरीके हो गए मेरे ज़ीरो तक पहुंचने के लिए by using path four and three. अगर मैं इस वाले पाथ को इस्तेमाल करते हुए चलता हूँ, इस वाले प्रीफिक्स को, इस वाले प्रीफिक्स को मैं इस्तेमाल करते हुए चलता हूँ, तो इतने तरीके हो सकते हैं मेरे पास ज़ीरो तक पहुँचने के। और टोटल आंसर कितने आए, two plus one plus one, यानी कि टोटल चार आंसर एग्जिस्ट करते हैं, यानी कि यहाँ से टोटल चार आंसर एग्जिस्ट करते हैं, इसलिए मैं वहाँ पे काउंट लेकर चल रहा हूँ। अभी ट्री इतना बड़ा है कि पूरा ड्राई रन नहीं कर सकते इसको स्टैक के साथ, तो आपको ना कोई एक पाथ पकड़ के ही उसको ड्राई रन करना पड़ेगा, ठीक है। सो, ये क्वेश्चन था, आई होप ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब इसी का ना थोड़ा सा ऑप्टिमल वर्जन भी एक एग्जिस्ट करता है, जिसके अंदर वो क्या बोलता है, वो बोलता है कि भाई जो अभी मैंने क्वेश्चन बताया था वो क्वेश्चन ये था कि आप Jump Game तो कर रहे हो, व्हाट इफ अगर मैं आपको जंप एरे दे दूँ, मैं बोल दूँ जैसे कि दो की जंप, चार की जंप, सात की जंप <clears throat> और तीन की जंप, सिर्फ ये वाली जंप एग्जिस्ट करती है। अब बताओ कितने तरीके हैं आपके पास ज़ीरो तक पहुंचने के। तो it's a quite basic question, right. कैसे, ज़ीरो वन टू थ्री इंडेक्सिंग ही तो है, इंडेक्स ज़ीरो पे जो रखा है जंप मुझे वही तो यूज़ करना है, इंडेक्स वन पे जो जंप रखा है मुझे वही तो यूज़ करना है, इंडेक्स टू पे जो जंप रखा है मुझे वही तो यूज़ करना है, और इंडेक्स थ्री पे जो रखा है मुझे वही तो यूज़ करना है जंप। बट यहाँ पे एक छोटा सा कैच है, कैच ये है, देखो अब क्योंकि इंडेक्स ज़ीरो पे रखा हुआ जंप इस्तेमाल करना है, बट अगर मान लो इंडेक्स ज़ीरो पे रखा हुआ जो जंप है वो मेरे लिए वैलिड नहीं है, वो मेरे लिए वैलिड नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आगे वाले जंप भी वैलिड नहीं है, आगे हो सकता है कि मुझे वन मिल जाए, आगे हो सकता है मुझे वन मिल जाए। तो इस सिनेरियो में क्या करेंगे पहले हम, that is jump game two, इसको मैं क्या बोलता हूँ, Jump Game टू बोलता हूँ, और इसके अंदर आपके पास एक एरे मिलता है, आपको क्या मिलता है, एक एरे मिलता है, और इस एरे के अंदर आप सारे जंप अलाउ हैं आपको, आप कोई सा भी जंप ले सकते हो, किसी भी Time पे ले सकते हो, राइट। बट ये एरे ना अनसॉर्टेड है, तो जो भी आपको एरे दिया जा रहा है, मैं तो आपको इतना बोलूँगा, जो भी आपको एरे जंप दिया जा रहा है उस जंप को, जैसे कि टू फोर सेवन फाइव वन, आप क्या करो इस जंप को इस, इसको सॉर्ट कर लो, एरेज डॉट सॉर्ट जंप।
और हमें इसको इंक्लूड करना पड़ेगा क्लास, तो import Java dot util dot arrays, ठीक है। तो मैंने इसको करा इंपोर्ट। अब मेरे पास जंप करके एरे आ चुका है, ये हो गया मेरे पास जंप्स, जंप्स और ये हो गया एम्प्टी इंडेक्स, ठीक है। तो ये अब एरे कितना चलेगा, अब इसके अंदर हम इंडेक्स की बात करेंगे तो मैं आई इक्वल टू ज़ीरो से चलाना स्टार्ट करूँगा। तो बेसिकली मुझे सारे जितने भी मेरे एलिमेंट है ना इसके अंदर, उन सब के लिए मुझे इसको चेक करना होगा। तो मैंने इसको सॉर्ट कर लिया। अब सॉर्ट करने से ना मुझे फ़ायदा क्या मिलने वाला है ये देखते हैं। जम्प्स डॉट लेंथ तक का लूप चलेगा। अब एवरी Time जंप भी, अब मुझे ना एन तो मुझे पता होना चाहिए ना भाई कितने से मुझे यहाँ पर कहाँ पहुँचना है, तो मुझे एन की वैल्यू बता दी गई है। तो जब भी मैं यहाँ पर कॉल लगाऊंगा तो मैं हर बार चेक करूँगा कि भाई इस इंडेक्स पे जो रखा हुआ जंप है ना, क्या ये जंप वैलिड जंप है? अगर ये जंप मेरा वैलिड नहीं है तो इसके आगे आने वाले जितने भी जंप होंगे वो भी वैलिड नहीं होंगे, क्योंकि मेरा एरे सॉर्टेड है कि अगर मैं चार की जंप नहीं ले सकता हूँ ना तो मैं पाँच की जंप तो पक्का ही नहीं ले पाऊँगा, करेक्ट। तो यहाँ पे आई प्लस प्लस लगा लो और यहाँ पे जंप्स ऑफ आई ऐड कर लो, n minus jumps of I कर लो। भाई उस एरे पे रखा हुआ जंप यहाँ पे अवेलेबल है मेरे पास, और इधर कर लेंगे हम जंप्स, हो गया सॉल्व। तो बिल्कुल सेम प्रॉब्लम थी, उसी सेम प्रॉब्लम के अंदर हमने क्या चेंज करा, बस मुझे एक एरे दे दिया गया जंप्स का। तो मैंने जंप्स के एरे के अंदर क्या क्या चेंजेस परफॉर्म करा, मैंने बोला कि यार देखो तुम्हारे एरे पे, एरे के हर एक इंडेक्स पे कुछ जंप रखा है, उसको करो सॉर्ट। अगर आप किसी पर्टिकुलर स्टेट की जंप नहीं ले पा रहे हो तो उसके आगे आने वाली जितनी भी जंप होगी वो भी नहीं ले पाओगे आप, करेक्ट। तो उसके आगे आने वाली जितनी भी जंप होगी आप वो नहीं लगा पाओगे, तो इसलिए मैंने इसको करा सॉर्ट। अब कितने जंप अवेलेबल हैं, जितने उसके लेंथ होंगे, करेक्ट। फिर हर एक जंप के लिए चेक करा क्या ये जंप मेरा वैलिड है, अगर है तो चलो आगे, नहीं तो यहीं पे लूप को रोक दो। तो हर बार क्या करता क्या मैं, मैं ऐसा बोलता क्या कि भाई दस पर हूँ, इंडेक्स ज़ीरो वाला जंप वैलिड है क्या, बोलेगा हाँ वैलिड है, तो पहुँच गया आठ पर। इंडेक्स वन वाला जंप क्या वैलिड, पहले इसको सॉर्ट करेंगे, सॉर्ट करने से हो जाएगा one two three four seven. तो इंडेक्स ज़ीरो वाला जंप वैलिड है क्या, वैलिड है। इंडेक्स वन वाला जंप वैलिड है क्या, वैलिड है। इंडेक्स टू वाला जंप वैलिड है क्या, हाँ भाई वैलिड है। इंडेक्स थ्री वाला जंप वैलिड है, वैलिड है। इंडेक्स फोर वाला जंप मेरा वैलिड है क्या, हाँ वैलिड है।
अब इंडेक्स, अब मैं इस पे आया, अब यहाँ से देखो इंडेक्स वन वाला जंप वैलिड है, बिल्कुल वैलिड है, चलो आगे। तो आप पहुँचे टू के पास, इंडेक्स टू वाला, इंडेक्स वन वाला, sorry index zero, index one, index one वाला जंप वैलिड है क्या? हाँ वैलिड है, चलते हैं आगे। इंडेक्स टू वाला जंप वैलिड है, बिल्कुल। क्या इंडेक्स थ्री वाला जंप वैलिड है? नहीं, इंडेक्स थ्री वाला जंप वैलिड नहीं है, तो इंडेक्स थ्री वाला वैलिड नहीं है तो इंडेक्स फोर वाला भी वैलिड नहीं होगा, करेक्ट। इसलिए मैंने वहाँ पे लूप को रोक दिया। तो मैं बस सब कुछ सेम है, मैं यहाँ पर इंटीजर जंप की जगह पर एरे पे रखा हुआ जंप लेने लग गया, तो बिल्कुल सेम प्रॉब्लम। तो ये दोनों ही सिमिलर सी प्रॉब्लम थी। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट के अंदर बताना कि ये वीडियो पसंद आई या नहीं आई। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर।